तो आज मैं आपके साथ बहुत ही खुबसूरत से केक के डिजाइन शेयर कर रही हूँ बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको ये डिजाइन बनाना सिखाऊंगी यहाँ मैंने हाफ केजी का केक है जिसे मैंने करम कोटिंग कर ली है और इसे थोड़ी देर फिर्ज मेर कर दिया था और आब मैं ले रही हूँ चॉकलेट गनास तो मैंने एक पाइपिंग बैग में यह चौकलेट गनास भर ली है और अब हम इसे इस तरह से drip करते जाएंगे तो थोड़ी थोड़ी दूरी पे हमें यह गनास drip करते जाना है तो इस तरह से आप piping bag में भर लोगे तो बहुत easily हो जाएगा तो यह देखिए मैं कैसे कर रही हूँ थोड़ी थोड़ी दूरी पे से ड्रिप करते जाना है कहीं थोड़ा ज़ादा ड्रिप होगा कहीं कम होगा तो वो एफेक्ट और भी ज़ादा अच्छा आता है तो अब जहां भी गैप लग रहा है में थोड़ा थोड़ा और चॉकलेट ड्रिप कर दे रही हूं यह देखिए इससे बहुत ही अच्छा एफेक्ट आता है और यह बहुत ही खुब्सूरत लगता है तो अब देखिए चार तरफ अच्छे से कवर हो गया तो अब सेंटर में भी मैं इसे पूरा चॉकलेट से जो गनास बना इससे मैं कवर कर दूँगी तो यहां पर भी मैं अच्छे से चॉकलेट डाल ले रही हूं और अब एक पैलेट नाइफ से मैं इसे अच्छे से कवर कर दूँगी साथ हलके से बोट को खुमाते जाना और इसे पूरा अच्छे से कवर कर देना है तो जहां भी मैं वहाँ और डाल लेजे और इसी तरह समय से पूरा अच्छे से कवर कर देना है देखिए बिलकुल अच्छे से बराबर कर दीजे उपर से क्लीन तो ये देखिए पूरा अच्छे से कवर कर दे रही हूँ मैं अब देखिए पूरा अच्छे से कवर हो गया है तो अब ये मेरे पास विपिंग क्रीम है तो थोड़ा सा गनास मैं इसमें भी मिक्स कर ले रही हूँ जिससे इसमें भी चॉकलेट का फ्लेवर आ जाएगा और इसका कलर भी हलका सा चॉकलेटी सा हो जाएगा तो इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए तो अब मैंने इसे पाइपिंग बैग में भर लिया और इसमें मैंने लगा ली है बासकेट के इफैट वाली जो नोजल आती है वो लगा लिए और इसे नीचे हलका हलका सा इस तरह से डिजाइन बना रही हूँ तो ये देखिए लका हलका सा उभारते वे इस तरह से डिजाइन बना रही हूँ आपकी ये creativity है आप कैसे भी इसमें क्या design बनाते हैं तो इस तरह से चारों तरफ मैं से cover कर दिया ये देखिए कितना खुबसूरत लग रहा है और अब मैं इसी से ये देखिए इस तरह से सीधा सीधा line draw करती जारी थोड़ी थोड़ी सी gap के दूरी पे से हम draw कर लेना है और गुमा दिया है और दूसरी तरफ से इसमें छोटे-छोटे से देखिए मैं कैसे बना रही है चोटा-छोटा सा line इसमें draw कर लेनी है तो मैं इसमें जैसा basket के जैसा effect देना चाहरी हूं इसके लिए मैं इस तरह से बना रही हूं तो उसके नीचे वाले में भी इसी तरह से बन अब मैंने white color की whipping cream ले ली है और इसमें मैंने star nozzle लगा लिया है और इसे छोटे-छोटे से round बनाते जाओंगी बाकी के half जो बचा हुआ है cake हमें इसे इस तरह से cover कर देना है तो यह बहुत ही खुबसूरत सा look आता है इसका तो white और light brown color का combination बहुत ही अच्छा देखेगा तो यह देखे कितना खुबसूरत लग रहा है और मैंने बाकी के half को इस तरह से cover कर दिया है तो यह देखे और अब इसमें मैं थोड़ा सा color add करने के लिए थोड़े से sprinkle डाल रही हूँ तो green color के sprinkle मैं डाल रही है अब कैसे भी डाल लीजिए जिस भी color का तो थोड़ा सा इसमें color add हो जा रहा है यह थोड़ा white लग रहा था तो मैंने इसमें थोड़ा सा color add करने के लिए थोड़े से sprinkle डाल लिए है और अब देखिए और अब मैं इसमें थोड़ा सा चैरी के टुकड़े डाल रही हूँ जिससे इसमें रेट कलर का भी एफेक्ट आजा रहा है उसे और भी ज़्यादा ये खुबसूरत लग रहा है और फाइनली ये देखिए मेरा केक हो गया है रेडी तो बहुत ही आसान से बहुत ही ईजी तरीके से ये केक बनके रेडी हो जाता है और देखे कितना खुबसूरत ये केक बनके रेडी हो गया है बहुत ही खुबसूरत केक बना है तो आप किसी के भी बर्डे हो एन्वरसरी आप ये केक बनाएए से बहुत पसंद आएगा तो अब मैं आपको इसे कट करके भी दिखा रही हूँ किसमें अंदर भी कितनी अच्छी लेयरिंग आई है ये देखिए तो आप ज़रूर ट्राइ करिएगे ये डिजाइन